नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक और पोर्टफोलियो को रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये पोर्टफोलियो ये वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते एंड एक फैक्ट्री में जॉब करते। करेंटली इनका एज है 28 साल एंड इन्होंने अपना जो पोर्टफोलियो है इसको बिल्ड करना स्टार्ट किया 2020 से। इन्होंने बताया कि 25,000 का हर महीने SIP करेंगे चार साल के लिए एंड उसके बाद वो जो पोर्टफोलियो बनेगा आफ्टर फोर ईयर्स उसको टोटल थर्टी ईयर के लिए होल्ड करने वाले। तो इनका टारगेट है दस करोड़ का, तो वो वीडियो के एंड में हम ज़रूर करके क्या वो अचीव अप कर सकते या नहीं, या कितना रिटर्न मिलेगा तो हो सकता है। एंड उसके अलावा ये एक्सपेक्ट करें बाईस परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न। अभी देखिए आजकल हम वॉरेन बफेट की बात करते हैं, वॉरेन बफेट का एक्सपीरियंस आज इतना ज़्यादा है एंड uh, उनका अगर सी ए जी आर रिटर्न देखेंगे तो बीस परसेंट के ही अराउंड आपको कुछ देखने को मिलेगा। तब सोचिए कि बीस एंड बाईस परसेंट का जो रिटर्न वो एक्चुअली में कम नहीं है, ये काफ़ी ज़्यादा है। तो 2020 से अपने इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया तो स्टार्टिंग में हमारा एक्सपेक्टेशन पहला क्या होना चाहिए, म्यूचुअल फंड के जो रिटर्न्स है, निफ्टी फिफ्टी के जो रिटर्न्स है, उसको हमको बीट करना है। अगर वो एक हम मान लो कि तीन से लेके पाँच साल के पीरियड के अंदर कर पा रहे, यानी कि हम अच्छा काम करें, बट अगर तीन से लेके पाँच साल के अंदर हमने निफ्टी फिफ्टी के रिटर्न्स को भी बीट नहीं किया तो सबसे बढ़िया आप कह सकते हो डिसीजन तब ये होगा कि पूरा पैसा हम निफ्टी फिफ्टी में ही डाल दें एक्टिव इन्वेस्टमेंट को छोड़ के। तो पहला टारगेट, पहला एक्सपेक्टेशन ये होना चाहिए। ऐसा मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, मैं आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता हूँ। आजकल बहुत सारे यूट्यूबर्स आपको ये बता देंगे दैट ये जो कंपनीज है, मान लो कि बजाज फाइनेंस है, एस्ट्रल जैसे कंपनीज है, तो इन्होंने लास्ट डिकेड में, लास्ट दस साल में पचास परसेंट का सी एच आर रिटर्न दिया, राइट। बट ऐसा पास्ट में हुआ है तो पास्ट में जो हुआ है वो फ्यूचर में भी रिपीट होगा वो ज़रूरी नहीं, क्योंकि पास्ट में वो कंपनीज के साइज छोटे थे तो एग्रेसिवली ग्रो कर रहे थे एंड अभी बड़ा बन चुका है, बेस साइज बड़ा बन चुका है, तो थोड़ा रिटर्न कम होना स्टार्ट होएगा, राइट। तो इस वजह से एक्सपेक्टेशन रियलिस्टिक होना ज़रूरी है, ओके। ऐसा नहीं कि बाईस परसेंट रिटर्न का एक्सपेक्टेशन रख दिया एंड एक्चुअली में पोर्टफोलियो में रिटर्न बढ़ना चौदह पंद्रह परसेंट, तो उससे कुछ नहीं होगा। आप थोड़ा सा रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखिए, उसके बाद नॉलेज इंक्रीज कीजिए, एक्सपीरियंस गेन कीजिए, अलग अलग जो फंड मैनेजर है, पीएमएस फंड मैनेजर है, म्यूचुअल फंड के मैनेजर है एंड कंपनी के मैनेजमेंट है, उनका इंटरव्यू सुनिए। तो उसके बाद ऑब्वियसली ऐसा नहीं कि अगर आप मान लो कि सोलह अठारह परसेंट का एक्सपेक्टेशन रखेंगे तो उतना ही रिटर्न बनेगा, उससे ज़्यादा भी बनेगा, ओके। बट एक्सपेक्टेशन रियलिस्टिक होना वो मेरे हिसाब से पहला काम है। सो, अभी इनके पास एक लाख का कैश है। इन्होंने अपना गोल भी बताया कि आज से आठ नौ साल बाद इनको एक लैंड परचेस करना है सत्तर लाख का एंड उसके अलावा चालीस लाख का वो वहाँ पे अपना जो घर है वो बिल्ड करेंगे। तो टोटल 1.1 करोड़ का रिक्वायरमेंट है इनके हिसाब से जो इन्होंने कैलकुलेशन की है आज से सात आठ साल या नौ साल बाद। उसके बाद ये दीपक नाइट्राइट खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आप मेन चैनल पे जा सकते हो, वहाँ पे हम डिस्कस कर लेंगे टेक्निकल्स के ऊपर। दीपक नाइट्राइट या कोई भी कंपनी हो, उसमें निवेश करने का सबसे अच्छा टाइम तब होता है जब वो कंपनी पेन पीरियड से गुजर रहा हो। दीपक नाइट्राइट में पेन पीरियड थोड़ा आ सकता है फिनॉल की फ्लक्चुएशन की वजह से, तो वो हम डिस्कस कर लेंगे। एंड इसके अलावा इनके पास कुछ म्यूचुअल फंड भी है, दो म्यूचुअल फंड है एंड 2019 से इन्होंने SIP स्टार्ट किया है पचास सॉरी पाँच सौ सात सौ आठ सौ रुपये का।
एंड uh, उसके अलावा इन्होंने क्या बताया that my mutual fund returns much better than my portfolio stock. तो ऐसा शॉर्ट टर्म में होता है, आपके साथ नहीं बहुत सारे लोगों के साथ होता है। बट uh, आपको जैसे मैंने आपको बताया कि एक तीन से लेकर पाँच साल का पीरियड के अंदर जो कंपेरिजन है वो करना चाहिए कि मेरे खुद के पोर्टफोलियो ने कितना रिटर्न है, म्यूचुअल फंड ने कितना दिया। अगर म्यूचुअल फंड बेटर कर रहा है तो ऑब्वियसली पैसा वहाँ पे डालिए, वो ज़्यादा स्मार्ट डिसीजन है। एंड दूसरी तरफ सीखते रहिए तो वो काम भी किया जा सकता है। चलिए अभी इनका पोर्टफोलियो चेकआउट कर लेते। तो टोटल इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है nine lakh thirty four thousand का। करेंटली पोर्टफोलियो का size nine lakh eighty seven thousand का बन चुका है। पाँच परसेंट का इनको हो रहा है प्रॉफिट एंड इनके पोर्टफोलियो में टोटल उन्नीस स्टॉक है। पहला जो कंपनी इनके पास है ये है एबॉट इंडिया, सेवेंटी सेवन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है एंड फोर्टी फोर परसेंट का बढ़िया प्रॉफिट इनको हो रहा है। तो एबॉट ये जो कंपनी है ये एक बहुत अच्छा फार्मा कंपनी है एंड काफ़ी कंसिस्टेंट टाइप कंपनी है। बट अगर इस टाइम में मेरे से पूछा जाए कि आपके पास पैसा है, आपको कौन से कंपनी में डालना है, एबॉट इंडिया या डिवीज लैब, मैं डिवीज को पिक करना ज़्यादा प्रेफर करूंगा। क्यों? एक तो एबॉट का जो पीई रेशियो है वो इस टाइम में फिफ्टी थ्री है, जबकि डिवीज मुझे काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रहा है इस टाइम में। उसके अलावा डिवीज में क्रैम्स वाला बिजनेस है, क्रैम्स वाला बिजनेस मुझे बहुत अच्छा लगता है, जो कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस है एंड वो बिजनेस बेसिकली बूम करने वाला है, राइट। तो करेंटली अगर मुझसे पूछा जाए तो वो मुझे ज़्यादा बेटर लगता है, बट एबॉट में अच्छे लेवल पे अपने खरीद रखा है एंड अच्छा कंपनी, ग्रोइंग कंपनी, काफ़ी कंसिस्टेंट है एक्चुअली में, तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो आप। यहाँ पे जो मर्सलस है उनका भी जो यहाँ पे आप कह सकते हो इंटरव्यूज़ है वो चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि उन्होंने रिसेंटली एबॉट से एग्जिट किया, कुछ रीज़न उन्होंने बताया कि जो मोड पहले था वो अभी नहीं है। तो सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि कंपनी के बिजनेस के बारे में आपको पता होना चाहिए। Then F L forty six thousand का इन्वेस्टमेंट है, तीन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, अच्छा एंड ग्रोइंग कंपनी है तो कंटिन्यू करना चाहिए। Then alkyl amine thirty three thousand का इन्वेस्टमेंट है एंड उन्नीस परसेंट का लॉस हो रहा है। अभी देखिए सब अमाइन सेक्टर में दो ही company, alkyl amine, Balaji amine, stock दोनों ही गिर रहा है, बालाजी अमाइन गिर रहा है, एल्काइल अमाइन भी गिर रहा है। क्यों? क्योंकि इनका जो वैल्यूएशन है वो पीक लेवल पे चला गया था, इनका जो मार्जिन है वो भी पीक लेवल पे चला गया था, मार्जिन करेक्ट कर रहा है तो स्टॉक्स भी गिर रहा है। But currently again same question अगर पूछा जाए कि बालाजी अमाइंस में निवेश करेंगे या एल्काइल अमाइन में, तो मेरा आंसर होगा बालाजी अमाइंस में। क्यों? क्योंकि जो वैल्यूएशन है वो बालाजी अमाइन में काफ़ी फेवरेबल है। ये आपको बीस के पी पे मिलेगा, एल्काइल अमाइन आपको साठ के पी पे मिलेगा, तीन गुना महंगा है एल्काइल अमाइन। तो वो एज ऑफ now मेरा डिसीजन है, मैं ऐसे सोचता हूँ, बाकी दोनों ही कंपनीज अच्छे। उसके बाद एशियन पेंट एंड छब्बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, आठ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो अच्छा कंपनी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, तो कंटिन्यू करना चाहिए। उसके बाद है एस्ट्रल, फोर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, सत्रह परसेंट का हो रहा है प्रॉफिट, ये भी बहुत अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, तो कंटिन्यू करें। एशियन पेंट एस्ट्रल में शॉर्ट टर्म में थोड़ा प्रेशर रह सकता है, बट लॉन्ग टर्म के लिए सारी कंपनीज बहुत अच्छे हैं। उसके बाद है बजाज फिनसर्व, पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, सात परसेंट का लॉस हो रहा है। एक्चुअली मैं आज मेन चैनल पे इसी कंपनी को हमने कवर भी किया है टेक्निकल में कि डिमांड आ सकता है बहुत ही जल्द। उसके बाद next company Bajaj finance, fifty seven thousand का बड़ा इन्वेस्टमेंट, सत्रह परसेंट का हो रहा है इनको लॉस।
अभी यहाँ पे मैंने वो वीडियो में भी सेम चीज़ें रिपीट किया कि मेरे से अगर पूछा जाए कि कौन सा कंपनी बजाज फिनसर्व या बजाज फाइनेंस, तो मुझे बजाज फाइनेंस थोड़ा बेटर लगता है क्योंकि इसका ग्रोथ कंपनी का एग्रेसिव है एंड कंपनी का रिटर्न भी काफ़ी बेटर है, पाँच साल दस साल जो भी टाइम पीरियड का आप देखेंगे तो वो मुझे थोड़ा बेटर लगता है, बाकी ज़्यादा तो कुछ डिफरेंस नहीं है। उसके बाद है C D S L thirty four thousand का इन्वेस्टमेंट है, बाईस परसेंट का लॉस हो रहा है। अभी C D S L company तो अच्छा है, सेक्टर बहुत अच्छा है, एंट्री बैरियर्स है, बिजनेस काफ़ी बढ़िया है एंड कंटिन्यूसली में अकाउंट ओपन हो रहा है, आगे और होएंगे तो सी डी एस एल को फ़ायदा मिलेगा, बट शॉर्ट टर्म में तो फ्लक्चुएशन रहेगा क्योंकि बाजार अगर ख़राब हो तो आई पी ओस बहुत कम आएंगे, लोग बहुत कम निवेश करेंगे, तो इस वजह से सी डी एस एल को फ़ायदा होगा नहीं। होगा कब? जब बुल मार्केट आएगा। तो ये एक शैलो सिक्लिकल टाइप कंपनी है, बट लॉन्ग रन के लिए it's a very good company. Then है दीपक नाइट्राइट, तो इधर पे ऑलरेडी इन्होंने एक लाख पंद्रह हज़ार का बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है, तीन परसेंट का प्रॉफिट भी हो रहा है। तो देखिए आपने ऑलरेडी अच्छा खासा एलोकेशन दे दी है दीपक नाइट्राइट में, और भी आपको बीस शेयर खरीदना है तो आप एलोकेशन पार्ट के ऊपर भी ध्यान जरूर देना। ऐसा नहीं कि कंपनी में ध्यान ही जा सकता है, बट देने के टाइम पे आप वैल्यूएशन को भी देख सकते हो एंड दूसरे अपॉर्चुनिटीज़ भी देख सकते हो। अगर वो भी मिल रहा है तो आपका रिस्क थोड़ा कम हो जाएगा, एक कंपनी से हट जाएगा। इस टाइम में S R F, Gujarat fluorochemical, ये भी कंपनीज बहुत इंटरेस्टिंग है, उनको भी स्टडी कीजिए इसके साथ साथ। उसके बाद है डिक्सन टेक, बीस हज़ार नौ सौ का इन्वेस्टमेंट है, तेरह परसेंट का लॉस हो रहा है, बट कंपनी बहुत अच्छा है, ग्रोइंग है, गवर्नमेंट भी सपोर्ट करेगा, तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो। देन उसके बाद है डीमार्ट, तो इधर पे चालीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, पाँच परसेंट का लॉस हो रहा है, बट कंपनी है स्ट्रॉन्ग एंड कंसिस्टेंट कंपनी है, कंसिस्टेंट ग्रोथ है, तो होल्ड एंड कंटिन्यू करना चाहिए। Then हैप्पीएस्ट माइंड, नाइन्टी वन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट एंड तीन परसेंट का लॉस हो रहा है। अभी देखिए आपने इतना बड़ा जो इन्वेस्टमेंट किया है एक ऐसे कंपनी में किया जिसका वैल्यूएशन करेंटली थोड़ा महंगा तो ज़रूर है, साठ सत्तर का कुछ भी होगा, तो ऑब्वियसली बाकी आईटी कंपनी से ये थोड़ा महंगा ज़रूर है। हालांकि यहाँ पे नेक्स्ट दस साल के लिए टारगेट काफ़ी बड़ा है कि रेवेन्यू को दस गुना करेगा कंपनी, तो टारगेट काफ़ी बड़ा है, वो अगर अचीव होता है तो कंपनी रिटर्न भी काफ़ी बढ़िया देगा, बट नियर टर्म थोड़ा प्रेशर एंड कंसोलिडेशन रह सकता है because of the valuation. Then ICICI bank, बारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, अस्सी परसेंट का बड़ा प्रॉफिट हो रहा है। तो देखिए इधर से आपको एक सीख जरूर लेना चाहिए कि हैप्पीएस्ट माइंड में बड़ा पैसा आपने डाला बट प्रॉफिट नहीं हुआ, आईसीआईसीआई बैंक में पैसा आपने छोटा डाला बट प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है। एंड डिफरेंस क्या है दोनों कंपनी में? बिजनेस तो डिफरेंट है बट एक कॉमन चीज़ अगर देखेंगे वो है वैल्यूएशन। एक का वैल्यूएशन ज़्यादा था, एक का वैल्यूएशन था कम, तो इस वजह से रीजनेबल वैल्यूएशन में एंड अगर सस्ते वैल्यूएशन पे आप ज़्यादा एलोकेशन देंगे तो वहाँ पे रिस्क भी कम रहता है एंड पैसा बनाने का जो चांस है वो भी इंक्रीज होता है। तो ये लर्निंग आप ज़रूर लीजिए अपने पोर्टफोलियो से ही। उसके बाद Infosys and sixty six thousand का इन्वेस्टमेंट है, अभी कुछ खास प्रॉफिट नहीं है बट कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग है, अच्छा है, कंसिस्टेंट है, तो कंटिन्यू करना चाहिए। देन ये I R C T C thirty five thousand का इन्वेस्टमेंट है, नौ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। अभी गवर्नमेंट ने रेलवेज के ऊपर काफ़ी खर्चा करना स्टार्ट किया है, एंड रिसेंटली मैंने वीडियो पोस्ट नहीं किया बट शेयर होल्डिंग पैटर्न में दिसंबर के क्वार्टर में एफ आईज एंड डी ने अपने स्टेक को इंक्रीज भी किया है कंपनी में, तो वो भी बताता है कि जो इंस्टीट्यूशन है वो बुलिश हो रहा है कंपनी को लेकर। तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो। एंड मोनोपोली है, एसेट लाइट बिजनेस मॉडल है। उसके बाद है नवीन फ्लोरिन, 33,000 का इन्वेस्टमेंट है, 21% का प्रॉफिट हो रहा है। तो ये कंपनी बहुत बढ़िया है, मैनेजमेंट काफ़ी है एंड एग्रेसिव ग्रोथ आ सकता है नेक्स्ट 3 से लेकर 4 साल के अंदर। कंपनी ने बोला कि हर 3-4 साल के अंदर कंपनी बिजनेस को डबल करता जाएगा। तो इंटरेस्टिंग है, तो कंटिन्यू करना चाहिए। Then Polycab, simple to understand business है, तो 49,000 का इन्वेस्टमेंट है, 18% का अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू करना चाहिए। एंड, uh, अगर लाइव पोर्टफोलियो को आप फॉलो करते हो इस चैनल पे जो हमने बनाया है, तो वहाँ पे पॉलीकैब एंड के आई इंडस्ट्रीज दोनों को हमने ऐड कर रखा है क्योंकि दोनों मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। Then Relaxo, 47,900 का इन्वेस्टमेंट है एंड, uh, 10% का हो रहा है इनको लॉस। अभी रिलैक्सो में एक चीज़ समझना, इनको बिज-, इनका जो बिजनेस है उनको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो इस टाइम में वॉल्यूम ग्रोथ काफ़ी स्लो हो चुका है या नेगेटिव हो चुका है। ऐसा क्यों? क्योंकि आप कह सकते हो दोस्तों कि कोविड आने के बाद क्या हुआ कि जो लोअर इनकम क्लास है, ओके, उनको ही तो ज़्यादा इंपैक्ट हुआ, राइट। एंड रिलैक्सो अपना जो चप्पल है वो किसको कैटर करता है, जो लोअर इनकम वाले लोग हैं उनको। तो वहाँ पे डिमांड थोड़ा कम है, डिमांड में अभी तक रिकवरी आया नहीं है, तो इस वजह से रिलैक्सो थोड़ा सफ़र नियर टर्म तो करेगा। उसके बाद है रिलायंस लास्ट कंपनी एंड 88,900 का इन्वेस्टमेंट है, 16% का हो रहा है इनको प्रॉफिट। तो रिलायंस बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड डिफेंसिव स्टॉक है, ज़्यादा रिस्क नहीं है, तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो। तो दोस्तों ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो। आपको इनका पोर्टफोलियो कैसा लगा एंड आपके हिसाब से क्या कुछ चेंजेस ये कर सकते हैं, आप चाहो तो इनको नीचे कमेंट करके बता सकते हो। इसके अलावा इनका ये म्यूचुअल फंड का portfolio I think and 61,000 का इन्वेस्टमेंट अभी तक टोटल बन चुका है। तो आपको कैसा लगा इनका पोर्टफोलियो आप कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे अच्छा लगा एंड, uh, अच्छे अच्छे कंपनी में ही इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, कुछ में लॉस है तो कुछ में प्रॉफिट है, बट, uh, जहाँ पे लॉस है तो वहाँ पे आप ज़रूर पढ़ने एंड सीखने की कोशिश करें कि लॉस क्यों हो रहा है, क्योंकि सीखेंगे, बाजार देखेगा कि ये बंदा सीख रहा है तो उसके बाद पैसा ज़रूर बना करके देगा। ओके, तो वो कैपेबिलिटी होना ज़रूरी है कि एंड वो इच्छा होना ज़रूरी है। ऐसा मैंने एक्सपीरियंस किया, ऐसा कोई आपको बुक में नहीं मिलेगा, मैंने ऐसा एक्सपीरियंस किया। तो अभी कुछ कंपनीज है जिनको आप वॉच लिस्ट में ज़रूर लगा के रखिए एंड सेम पोर्टफोलियो को कंटिन्यू आप कर सकते हो। एंड बजाज फिनसर्व, बजाज फाइनेंस दोनों में से मैं किसी को एक, किसी एक को रखता and eighteen stock I think enough है इस पोर्टफोलियो के लिए एंड अच्छा पैसा बनाने के लिए। तो अभी कुछ स्टॉक है कैंपस, देन वेदांत फैशन, आप सारेगामा को अपने वॉच लिस्ट में लगा के रख सकते हो। बड़ी कंपनीज के अंदर टाइटन है, कंसिस्टेंट के अंदर वीबीएल है एंड जैसे मैंने आपको के ई आई के बारे में बताया, एपीएल अपोलो को आप ट्रैक कर सकते हो। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग वाले कंपनीज है, इनको भी आप साथ ही साथ ट्रैक करते रहिए। एस आर एफ है, गुजरात फ्लोरोकेमिकल है, तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो इनको भी आप ट्रैक करते रहिए क्योंकि इनका वैल्यूएशन रीजनेबल है। ओके, एंड uh, सारी कंपनीज अगर ये जो दो है कैंपस एंड वेदांत फैशन, ये थोड़ा महंगा है, बाकी सारी कंपनीज में वैल्यूएशन रीजनेबल है। इसके अलावा आप हॉस्पिटल के साइड में मुझे इस टाइम एक कंपनी बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है, रेनबो चिल्ड्रंस, क्योंकि वो चिल्ड्रंस के अंदर मार्केट लीडर है, स्मॉल कैप है बट मार्केट लीडर है, काफ़ी इंटरेस्टिंग। नारायणा एक इंटरेस्टिंग है, I F L finance एक इंटरेस्टिंग कंपनी है, सस्ता टाइप कंपनी है, ग्रोइंग कंपनी है, तो वो भी आप इधर पे ट्रैक कीजिए इन कंपनीज को। ओके, बाकी आपका पोर्टफोलियो ओवरऑल अच्छा है, तो चलिए भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। सो, हमने टोटल इन्वेस्टमेंट 10 Lakh का लिया है, क्योंकि अभी जो करेंट पोर्टफोलियो का साइज है वो 10 Lakh के ही आसपास आ चुका है। एंड uh, उसके बाद अगर हम एक्सपेक्टेड रिटर्न 18% ही ले, हम 22% नहीं ले रहे, 18% ले रहे, क्योंकि एक्सपेक्टेशन कंजर्वेटिव होकर ही करना चाहिए। एंड टाइम पीरियड 4 साल का ले रहे हैं, क्योंकि 4 साल तक ये अपनी SIP को कंटिन्यू करेंगे। तो 19.3 Lakh का टोटल जो पैसा इधर पे बन रहा है। एंड इसके अलावा SIP ये करेंगे कितने का, 25,000 का, तो इसको हम कर देते हैं 25,000। तो 25,000 के SIP same average return and 4 साल के लिए अगर कंटिन्यू करते तो इधर पे 17.6 Lakh का पैसा बन रहा है, यानी कि दोनों को अगर हम मिला दे तो कितना 37 Lakh के आसपास कुछ हो रहा है। तो 37 Lakh के आसपास टोटल पैसा बनेगा 25,000 SIP के साथ एंड करेंट इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू करने के बाद अगर 18% का रिटर्न मिले तो टोटल 37 Lakh का पैसा बनेगा 4 साल बाद। इनका टारगेट है कि ऑलमोस्ट 1.1 करोड़ का पैसा इनको चाहिए लैंड खरीदने के लिए, घर बनाने के लिए। तो हमने 37 Lakh का अमाउंट इधर पे डाला है, सेम एक्सपेक्टेड रिटर्न एंड 5 साल और जोड़ दिया है, क्योंकि 9 साल बाद इनको बनाना है, 4 साल का कैलकुलेशन ऑलरेडी कर लिया है, बाकी 5 साल का कर लेते। तो 5 साल अगर ये कंटिन्यू करते इस पोर्टफोलियो को और इन्वेस्टमेंट नहीं करते, सिर्फ कंटिन्यू करते, तो टोटल कॉर्पस बन रहा है 84 Lakh का। ओके, तो ये कॉर्पस बन रहा है। अभी ऐसा ज़रूरी नहीं है कि घर यहाँ पे बनाना है तो खुद का ही पैसा डालना है, आप बैंक से, बैंक के पास से लोन ले सकते हो। मुझे तो स्मार्ट डिसीजन ही लगता है, बट बहुत सारे लोगों को रिस्की लगता है, तो वो अलग-अलग डिसीजन है अलग-अलग लोगों का। एंड इसको अगर हम थोड़ा इंक्रीज़ कर दें, क्योंकि इन्होंने बताया है कि 4 साल बाद टोटल 30 ईयर्स कंटिन्यू करेंगे, हम 30 नहीं 20 ही ले लेते कि इस सिंपल से पोर्टफोलियो का अगर 20 ईयर्स तक आप कंटिन्यू कर पाते हो तो 10 करोड़ का जो कॉर्पस है आपका क्रिएट हो रहा है। 20 ईयर्स का ही हमने किया, 30 ईयर्स का नहीं लिया है। एंड बाकी म्यूचुअल फंड का जो यहाँ पे कैलकुलेशन है वो भी हमने नहीं किया, इधर पे इंक्लूड उसको नहीं किया है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो एंड आपको कैसा लगा वीडियो एंड uh, इनका पोर्टफोलियो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे short term and long term, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस आपको डेली बेसिस पे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे जिससे हर दिन आप सीखते भी रहेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।